और अब खबर कोटा से है। यहाँ हड़ौती की राजनीति में आज फिर हलचल देखने को मिली। दरअसल प्रदेश सरकार में कैबिनेट मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास बीजेपी के वरिष्ठ नेता और पूर्व विधायक राजावत से मिलने पहुंच गए। इस मुलाकात के राजनीतिक गलियारों में कई मायने भी निकाले जा रहे हैं। बहरहाल इन दोनों राजपूत नेताओं से बात की फर्स्ट इंडिया संवाददाता भंवर चारण ने।
मैं इस वक्त सोफे में बीच में बैठा हूँ। मेरे इस तरफ कांग्रेस सरकार के मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास है और मेरे इस तरफ हैं बीजेपी के फायरब्रांड नेता रहे, तीन बार के विधायक रहे, पूर्व विधायक Bhawani Singh Rajawat. और आज ये मुलाकात हुई है राजावत के दफ्तर में। खाचरियावास साहब, हर कोई पूछ रहा है इस मुलाकात के क्या मायने?
देखिए, भवानी सिंह जी के हमारे पारिवारिक रिश्ते हैं और आप मेरे बड़े भाई भी हैं, हमारे मित्र भी हैं। उन्होंने कहा कि साहब घर पे ही हैं, तो मैंने कहा चलो। फिर मैंने इनसे टाइम मांगा, बोले नहीं मैं घर पे ही हूँ, आप पधारो, welcome, चाय पियेंगे। तो मैंने आया, मुझे अच्छा लगा आपकी फिटनेस देख के। और ये एकमात्र ऐसे नेता हैं जो जिंदा दिली से जीते। आपने देखा जैसा चौड़ा है वैसा साफा है।
ये मुलाकात आपकी निजी हो सकती है, लेकिन कोई इसका सियासी एंगल भी हो सकता है क्या?
आप सियासी एंगल लगा लीजिए, उससे क्या फ़र्क पड़ता है? एक बात बताइए, राजनीति में कोई भी मुलाकात होती है उसमें सियासी मायने भी होते हैं, तो बातचीत भी होती है। तो राजनीति में दो नेता मिलेंगे, आपस में बात करेंगे, तो वो स्टेट के हित में, कोटा के हित में, राजनीति के हित में। डेमोक्रेसी में मेल मुलाकात चलती रहनी चाहिए। आप मुझे ये बताइए, आज भवानी सिंह जी के कोई दर्द या परेशानी हो तो मेरे भी दर्द और परेशानी होगी, क्योंकि ये राजनीति में ऐसा तो ना होता है कि भाजपा या कांग्रेस के नेता आपस में दुश्मन। हम तो हमेशा खुलकर कहते हैं। और भवानी सिंह जी ने तो अब की बार स्टेटमेंट दिया, मुझे बड़ा अच्छा लगा कि अकाल और अशोक गहलोत, कांग्रेस और काल, ये सब अब ख़त्म हो गया मामला। और आपको पता है इस बार इतनी अच्छी बरसात हुई है, तो मैं तो कोटा के लोगों को बधाई दूंगा कि इस बार कोटा हो, जयपुर हो, पूरा Rajasthan हो, सब ने मिलकर कोई प्रार्थना अच्छी की है जो Rajasthan को
जी। भवानी सिंह जी ने बजट की भी तारीफ की थी सर।
बजट की तारीफ की। और देखिए, मैं ये मानता हूँ कि भवानी सिंह जी जिंदा दिल व्यक्तित्व के धनी हैं। आपने बजट की तारीफ की, आपने समय समय पर सरकार का जो भी मामला आया, सरकार ने यदि जनहित में कोई फैसला लिया तो उसको आगे बढ़ के तारीफ की। इनका जो व्यक्तित्व है और इनका जो खुलापन है और इनकी जो जिंदा दिली है, उसके लिए इनको लोग बीजेपी में भी जानते हैं, कांग्रेस में भी जानते हैं।
तो भवानी सिंह जी को लोग बीजेपी में भी जानते हैं और कांग्रेस में भी जानते हैं। कभी बजट की तारीफ करते हैं, कभी कहते हैं कि अशोक गहलोत और अकाल का नाता टूट गया है।
देखिए, आज की जो हमारी मुलाकात है, प्रताप सिंह जी मेरे अनुज हैं और हमने जीवन में लंबे समय तक संघर्ष साथ साथ किया।
हम्म,
ठीक है, पार्टियां बदल जाती है, लेकिन ये कोटा में जिस तरह समन्वय और सामंजस्य, आत्मीयता और अपनापन की राजनीति है। कोई ज़माना था जब आप जी जुझार सिंह जी और भुवनेश जी चतुर्वेदी, हरि कुमार जी औदिच्य, ये दो तीन दिन में जब तक नहीं मिलते थे ना, जब तक उनको चैन नहीं पड़ता था।
हम्म,
आज हमारी पीढ़ी में भी हम सब लोग प्रयास यही करते हैं, क्योंकि वो हमारे आदर्श थे।
इसमें आत्मीयता तो है, लेकिन क्या कोई सियासत भी हम तलाश कर सकते हैं क्या?
नहीं नहीं, आत्मीयता है, इसको सियासत के रूप में नहीं देखना चाहिए। दिल हमारे मिले हुए हैं और हो सकता है आने वाले समय में आ, क्या हो क्या नहीं हो ये तो भविष्य के उसमें है।
तो अनुज की पार्टी वाले घर में भी जाने की गुंजाइश है।
<laughs> मैं कांग्रेस में चल जाऊं या प्रताप सिंह जी कांग्रेस से बीजेपी में आ जाए, ये कुछ नहीं कहा जा सकता।
चलिए, तो बड़ी संभावनाओं वाला बयान आज भवानी सिंह ने दिया है और फिलहाल ये मुलाकात लगातार जारी है। कैमरामैन रामेश्वर कुशवाहा के साथ Bhanwar Charan, first India news.